आप जी ने बहुत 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 जनम देंदी आप जी सभी आप सभी को सर बरिये तैंक यू जी इसे मसले दें दो देन होगे गल्लावत न कर देनू आज साथा टापिक है कि भी जीड़े दस्वें लाग रुडांग देव जीतों सब्सक्राइब वड़ा असूल उनना दा एई इसी गा नाम जपना किर्थ कारना वंड शक कार देने हैं जी व剛剛 दे माराइब शी खर Online दस्वे बच्छे आया सारे सब्सक्राइब भा मइन दस्वे मारा हृ दा स्वे जाएं को मद धरा को हैं जीड़ा पर लाग देए क्या है इस प्रत बायं द्रीड़ा présent representations इंदाश्वे सारी झ्कान शारी अवर Зबिच балu बर्वह ज सब्सक्राइब कर दो कर दो कर रहे हैं मुगला दे फिर असी गुलाम हो गया पच्मी लोका दे ब्रेटिश वारे सी के होना सी नौमिनल अजादी होगी है मुड़के फिर महमना दे गुलाम बढ़ गया है और पारत दा कांस्टिशुशन आउन वदल बदल के साड़ा कुलामी दा फेर दवारा स्ट्रोंग कर रहे हैं पर ए सारी जड़ी कैंसरा मुड़ मुड़के जमदी रहें दी है बाव जूद ने कांपाग दी लार दे वेच ते दसां पाशाईयां ने ते बहुत जदोजाद की थी एथ हों ने ओपन इंविटेशन दिता सारी कम्यूनिटी जनू चाहिए कोई राजपूर सी चाहिए कोई चमाज सी जहां कोई जट सीगा जहां कोई होर सीगा जो भी सब नू केंदे आओ पाही रड़ो एको खंडे बाटे जो अमरे शाके एको पहरावा एको कारदा तोड़ा जनम म रवास पर एजड़ा साठी जदो जाया था काफी समा हो गया फिर भी साठे समाई दे हिस्से जमें आपी ने इसिकली का रहा है बन जारे ने जा कोई होर ने नंग बन थी ने बड़े हिसे हैं कि ने पर असी एक नहीं हो सके साठे विच्छों एजड़ा जाद पाता जा प् पावे असी अर्दास से कहने हैं खुआर होई साम्मेलांगे बचे शरण जो होई सो मेरी यालस तो अनू दोनान हुए है कि ए विचार दसो तुसी तो शुरूआ तो अडिक बलनों जगदेश से के विच सतनामी कम्यूनिटी किस तरह इदा पे छोकड़ा है ते कि में गुर उसके पहले भी सतनाम लेवा थे वो और हम आज की परिष्थिती में कहें तो गुरू नानक सतनाम लेवा है और गुरू के नजदीक सुरू से रहे हैं सहाधत का समय हो चाहे आज की परिष्थितिया हो और हम जेब के जुल्वों सितम से तो सिक समाज भी सहीद हुए जारो बच्चे दो बच्चे और गुरू तेग बहादूर साहब तो अगर एक लंबा इतिहास देखें तो औरंग जेव जो पचास साल राज किया भारत मुलक में और सबसे ताना साह था और उसको ताना साह बनाने में कहीं ने कहीं उनके पीछे कोई हाथ रहा है तभी वो इत वाल में चुनवा दे तो ऐसी बातों को अगर हम स्टडी करें इतिहास की बातों को अध्यन करें तो हम औरंग जेव की भी अगर बच्चपन से लेकर उसके करूर बनने तक का जो अगर इतिहास को स्टडी करें तो कहीं ने कहीं कोई ने कोई उसको गलत पाट पढ़ाया और और ऐसे उन्हें करूर बनाकर इतिहास में उन्हें ऐसा मतलब किया गया जिसके कारण इतने सारे समुदाय को उन्होंने परताडित किया परिसान किया ओभी धर्मे के नाम पे तो आज हमारा जो कौम है चाहे वो सतनामी कौम हो चाहे सिक कौम हो उनकी जिल्लत और जो जहादत था उसको सबसे ज़्यादा अगर फेस किया है तो सिक समाज किया है सतनामी समाज किया है बाकी और कोई समाज नहीं किया है तो इतिहास बताता है कि हम सत्त के रास्ते में चलने वाले लोग हैं जो हमारे हर्ट में जो हमारे कुदरत से हमें जो सत्तनाम का मार्ग जो दिया है इसको छीनने की कोशिस की गई और इसके लिए हमारे गुरू ने सहादत दिये और यह हम छोड़ेंगे नहीं यह मानवता का धर्म है यही धर्म है गोतम बुद्ध ने दुनिया को सबसे पहले संदेश अगर सत्त की खोज किया तो गोतम गुद्ध से लेकर के गुरुनानक जी के दस्वें पासाथ से लेकर छत्ति जगड़ के गुरुगासी दाजी तक गुरुकबिरदाजी तक कुरुरविदाजी तक कि इतिहास को हम देखें तो हमारा जो ये कायंव है सत्यके मारके में मरध मिटने वाला है और हम मानachtा को संदेश देने वाले कायं है और हम इसको कभी चोड़ेंगे नहीं चाहे कुछ भी हो आज भी परी इस्तितियां वही चल रही है तो इस स्थिती में हमें गुरूओं के विचारों को जन जन तक पूरा दुनिया तक फैलाने के आओ सकता है ठैंकियो जी ग्यानी जी जगदीज जी ने जो बोला बहुत अच्छा बोला यह बात ठीक है क्योंकि जो भी परमेशर के प्यारे हुए चाहे भगत कबीर जी भगत रविदास जी भगत नाम देव जी जतने भी महापुर्श होए गुरू साहवान और उन से पहले भी जो जैसे आज़री महामद साहब है ईसाजी जहां जतने बड़े महापुर्श होए उप देश तो सभी ने मानमता के भलेका ही दिया है गुरू साहव जी ने एसमें और भी बड़ोतरी की जैसे श्री गुरू गरन साहव जी की पामरबानी जो उसमें 15 भगत जो अलाग अलाग खितियों से, अलाग अलाग स्टेटों से और अलाग अलाग वाख वाख शरेणियों में मेंसे थी लेकन सभी का सिधानत एक ही था वो परमेशर की बंदगी उचा सुचा आचरण और मानुता के भले की बात तो गुरु सहीब जी ने उन सभी की बानी जो गुरु गुराण सहीब जी में अंकत की मैं यहां एक बात और भी कर दूँ कि कोई भी जमात कोई भी मजभ सारे लोग एक जैसे नहीं होते ब्रामनों में भी कई बहुत अच्छे हैं जैसे गुर्बानी में भी भगत रामा नांजी भगत जायदेव जी ब्रामन थे उनकी बानी भी गुर्बानी में अंकत की गई है आज भी जब हम इंडिया का जो आज सेस्टम उसमें बहुत बड़िया बड़िया जो ब्रहमन लोग भी हैं हिंदू लोग भी हैं वो भी जुल्म के विरूद आवाज उठा रहे हैं ते इसलिए यह सबी जो जातपात का कोहड़ है यह मानुता के उपर सबसे सबसे बुरा काल ठीक है जगदीश जी तुस्थी दसो कोई होर बिचारा अपना देखिए हम अगर अभी गुरू गोविंग सिंग जी का प्रकास पर मना रहे हैं और उन्हें हम नमन कर रहे हैं और देश में आज हमारे देखने सनने वालों को उन्हीं के बिचारों को लेकर हम डिवेट कर र ध्यन करते हैं तो उन्होंने अपने कारकाल में 14 से उपर तो युद्ध लड़े उसके बाद में जो चमकोर का सबसे बड़ा था वो उसमें जिसमें दो उनके साहिब जादे जो सहीद हुए और उनकी दरबार में बड़े-बड़े ग्यानी 41 से उपर बड़े-बड़े साहि से अब्तिकार लेकर और दारसनीक और बुद्धी-जीवी को बुला करके वो उनके विचार सुनते थे उसमें सभी जाती धरम के लोग थे और उन्होंने सची मानौता का जो बचपन से उनके अंदर में जो अपने संसकारों से अपने पिता से अपने उस उलोकिक ग्यान से उन्हें जो मिला था वो ऐसे महान गुरू जिनको हम आज उनके चरणों में कोटी-कोटी नमन करते हैं क्योंकि ऐसे गुरू के चरणों में उनके सानिदे में उनके अभी अभी में नांदेड गया था जहां पे उनके समाधी स्थल है मुझे एक ऐसी अनुभूती हुई वहाँ पे सच की अनुभूती हुई जिसको मैं अपने दिल से हर्ट से फ्हील कर सकता हूँ उसको मैं वेक्ट नहीं कर सकता तो ऐसे महान गुरूं की जो विचार है उसको अगर पूरी मानोता अगर सच की बात को पढ़े देखे सुने समझे तो निश्चित रूप से हर इंसान कोई ऐसा इंसान नहीं है जो जुट के रस्ते पे चलना चाहेगा हर इंसान चाहे वो कोई भी जाती धर्म का हो अगर सच की बात को उसके अगर वो थोड़ा बहुत भी पढ़ा लिखा है तो निश्चित रूप से सच को स्विकार करेगा उनिवर्सल टूथ तूट इज़े उनिवर्सल टूथ दूथ दूनिया के अंदर में सत्त को किसने नही माना है सबने माना है तो आज ऐसी कौन सी परिस्थितियां है जो सच के रास्ते पर लोग भढ़क करके तमाम प्रकार की जो घटनाय आज देस में घट रही है तो इसके पीछे कोई ने कोई साजिस है जो हमारी सच को खतम करने की और जूट को लादनी की कोशिस की जारी मुलाकात होई गुरू तेग भादर्श से उस वाबस जरा बचार दसो देखे जग जीवन साब उदादास जी थे और वीरभान जी थे तो ये उस समय के बहुत सच्चे और समाज में प्रतुनिधित करने वाले एक परकार से इनको उधर उदादास जी को आज भी गुरू गरं इन वाले दस्में गुरुजी को माना जाता है, वैसे उन्होंने एक पूथी लिखा है, सतनाम की पूथी, और ये पूथी उदादास जी ने लिखा है, और आज भी उत्तर भारत में लाखो के संख्या में सतनामी हैं जो भंडारे लगाते हैं, और आपस में भाइचारा के स सतनामी समाज के लोग रखते हैं पिछले वर्स रिशी केस में ये आवजन हुआ था और 36 गड़ से मुझे उस भंडारे में जाके सामिल होने का आउसर मिला था तो आज भी उदादास जी को मानते हैं और उदादास जी के ही परिवार में उनके जो जगदीवन दास जी थे ये उस समय सतनाम का प्रतनुदित करते थे और गुरू जी के साथ में इनका बहुत ही सानित दे रहा है गुरू तो एक बहुत दूरू जी के साथ में ये बताओ ज़रा के बेए डाक्टर साब मैंनो अब आज आनी बंद होगी वेज़ कोई कॉला इसी थे अब आज नही उस थे बादा आन लगी ते अच्छा मैं इसनो चाक कर लामा थुड़ा आज करो चाक तुसी थे अगरबाल साब जी पताइए जगदेश जी आपने जदो गुरू तेग भाई दी शहीदी होई या पाई जाता जी लागे गयने उनना दा सेर गुरू गोवन सेंग जी पास जोड़े हो इसी तो इसमें सबसे पहले जो मारे गए वहाँ पे आसपास में वो सतनामी ही थे जो गुरू जी के साथ सुरू सही साथ देने वाले थे और दूसरा कम्यूनिटी तो था नहीं और गुरू जी के सीज को पहुंचाने में आरनपूर साहब ले जाकर के गुरू गोविंग सिंग गुरू जी को वहाँ पर उपने सीज देने में आरनपूर साही पहुंचाने में इनका एक महत्य योगदान है और वही पर उन्होंने कहा था कि जब गुरू जी का सीज उन्हें अरपन कर रहे थे तो दूर से दे रहे थे कि बोले हम तो नीची जात के हैं तो नीची नहीं था कि आप गुरू के बेटे और रंगरेटे हो आप हमारे च्छाती से लगो ऐसा गुरू जी ने वहां जी गुरू के बेटे गुरू के बेटे राइट जी यह वर्ड यूस को या था था नौ में पास्षादा उस लखी शाद बन जारे ने उसनों अपने मकान देवेच अग जी जी यह भी सतनामी क्योंकि उस सेरिया में सतनामी सतनामी ही थे और कोई दूसरी सतनामी नहीं थे जो सचे सतनामी थे वो नारनौल पंजाब के आसपास मत्रा आसपास में सतनामी थे जो वहीं से सताय हुए इनके सताय हुए लोगा च्छतिजगर में सतनामी है जो आज भ लोगन के साथ में हमारा बड़े भाई और चोटे भाई का रिस्ता है हम गुरू भाई हैं और आज भी बहुत सारे जो सिख भाई हैं जो सत्नामियों को समझते नहीं हैं जो जानते हैं पुराने इतिहास का रहा हैं वो गले लगाते हैं और आज हम पिछडे हुए और बिछडे हुए भाई हैं इनको गले लगाने के आवसकता है पूरे दुनिया के सिख समाज को सतनामियों के बारे में समझना चाहिए उनके आथिक हालात के बारे में समझना चाहिए उनको अपने साथ आपस में भाईचारा और अपने एक गले ल का प्रोग्राम हो रहा है तो आपस में हम एक विचार और एक नाम लेवा एं तो हमारी को को खतं करेगा अगर हम सेक और सक्षप्तर वही है अगर हम दो Community जो सुरू सही हमारे जो दूरिया बना दी गई इन को मिटा करके एक होने के जुरत है आज के इस गुरूप पर उपर मेरे विचार से यह यह बहुत आपकी अच्छी एडवाइस है ते होना भी ऐसे ही चाहिए यह करन दे लई आसी लोग की रोल इड़ा कर सकते हैं इस नुके में हेल्प कर सकते हैं दे बिच यह अब जरा एदे विचार करके कि दुगने करने के विचे सहगों की सोला शोफ छिपन में सत्रहसुचपन में संत गुरुघासी दाजी जो मैदनी दाजके के मेदिनी दाजी के पुत्र थे और उनके पिता जी जो जागमदाजी मेदनी दास जी उदा दास जी के परपिता थे और 36 गड़ में जब उधर आये तो ऐसे ही उनको ग्यान प्राप्त हुआ वहाँ पे एक लाखों के संख्या में मार्च में अभी मेला लगने वाला है और वहाँ पी एक ऐसी जगह है जहाँ पे कुतुम मिनार से भी उचा जैत खाम मना हुआ है वहाँ पे सफेद का जंडा चड़ता है और गुरु को जो ग्यान मिला था वहाँ पे अमरित का कुंड है वहाँ जहाँ पे तपस्या जो किये थे वहाँ पे ग्यान का प्राप्त हुआ था वो सारी जगह जो है आप हम पूरे विश्व के सिख समाज को हम आमंत्रित करते हैं कि सद्ध गुरु घास जी जो सतनाम का परचार किये 36 गड़ में और सद्ध का मार्ग दिया उनके उस जगह को देख करके जो मिलान अगर हम करें तो गुरु अमरदास जी की जो हरमंदर साहब है वहां भी लाखो सतनामी उसको अपना मान करके हर साल लाखो सतनामी ऐसे अपने डह से वहां जाते हैं गुरु के दर्शन करके आते हैं तो कहीं ने कहीं सतनामी समाज सतनाम को मानता है और इतिहास को मानता है और आप सब लोगों को हम लोगों को अपना भाई मानते है यह बड़ी खुशी हो रही है एक आल सुनके क्योंकि मैंनों परसनल लेवल थे को खास बाक फिर नहीं थी स्रतनामिया की अभी आप से मलाप होने से मेग राइसिंग से मिलने से इन बातों का पता चल रहा है जो बहुत हुशी हो रही है कि हम इस बारे विचार कर रहे हैं और फिर एकठे हो ये किसे न किसे रीके देना है कोई बंदे मैंने कहीं पड़ा था कि कोई ब्रेडिश से काउंसल है जहां स्कॉटलैंड से जहां इंगलेंड से वो कोई सतनामिया की में मदद कर रही है किसे रूप सर वहां पर देवपुरी में जो पांच हजार स्कॉाइब फेट जमीन जो है एक चेतन सिंग टॉंडर जो केसधारी अमरिच चकर के डेड़ सो सतनामी सिख बने थे चतिस गड़ में सतनामी और वह गुरुद्वारा अभी भी है अभी 25 तारी को गोव भाजीदाजी का मेला होता है वहां पर आमंतरित भी किया है और सतनामी समाज के लोगों उनको सम्मान भी किये 36 गड़ में मैं भी इनका सम्मान किया क्योंकि आननदपुर साहिब में 10-10-2019 को सतनामीों को बुला करके आननदपुर साहिब में सम्मानित किया गया था उसमें म अच्छा अच्छा बहुत अच्छी गाल है सो अरड़ी स्टार्ट हो गया एक दुझे देने हो जावागे हैं जी जे हम एक और बात रखना चाहेंगे जो पांच हजार स्कॉयर फिड़ी जो जमीन सिक और सतनामी भाईयों को धर्म परचार के लिए जो दिया गया है उस गुरुदवारे को एक सैनी करके जो सिक परचारक हैं उडिशा और दोतिन राजजी के चीफ हैं उन्होंने हमारे सतनामी भाईय का उस दिन अपमान भी के ये बड़ी दुखत बात है मैं अपने आखों स और उसका एक परिचे तक भी लोंगोवाल साथ के साथ नहीं कराया गया और बलकि उनको वहां पे लंगर भी नहीं चखाया उनको पूछा तक नहीं किया गया और उन्हें अपमानित करके वहां से भागा दिया गया कि वह अपनी समस्या को लेके गया थे कि हमने इतना जमीन दिया है और इसमें हम सिख भायचारा और धर्म परचार के लिए दिया हुआ है तो ये जो जमीन को कबजा करके वहाँ पे जो धर्म परचारक बने हुए है सेनी जी तो इसका हम जो हमारे सतनामी और जो इतना इतिहास हमारा जो समाज का है इसमें वहाँ कहीं ने कहीं कोई कड रवाट थोड़ी सी आ रही है इसको सिख समाज पूरे भंदुस्तान होगा पूरा वर्ल्ड के और गुरुगोविन सिंग हम जो एज़ीपीसी के चीफ है लोंगोबाल से उनसे भी बिनती करेंगे और सिख समाज के जो जिम्यदार वेक्ति हैं भारत के उनसे भी हम बिनती करे हैंगे कि जो चेतन सिंग्टोंडर ने जो पांची जार स्क्वार्स फिड़ जमीन दिया हुआ है उसको सतनामी और सिख समाज के भाईचारा के लिए उपयोग किया जाए और आपस में हमें तोड़ने का कोसिस ना किया जाए जो तोड़ने और कभजा करने की कोसिस की जा र दो तेन सो बदे जड़े हैने और सिक तर्मनों मनिट बाले ने अभी भी वह है केसधारी है उन्होंने वह अभी भी गुरद्वारा जाते हैं और यह कहीं ने कहीं ऐसी बातों को लेकर थोड़ी सी बात वहां पर रुक सी गई और रुकने का कारण यही था कि आपस में सी आप से आकर के हमारे जमीन को लेले हैं और हम को अपना साइड कर दिये हैं और इसमें हमारे और में को restrictive की आना जाना हमारी रोक लगा दिये हैं इस बात को चेतन सिंग्ख को बहुत तकलीफ है वो भी अभी जीवित हैं मैं किसी दिन उनको लाइव डीबेट महैं या उनक आवास सुन रही है तौन मेरी हाँ जी सुन रही है जी आपने जगदीश जी ने दस्या के बई च्छाथ इस गाड़ दे वेच काफी जमीन दे के एक चेतन सेंग टूंडर उपना ने बड़ी सेवा किती है ते आज जाल पंजाबियां ने वो जगह दे काफ़ा कार लिया ते होना नूँ पजाता ते इस सतनामी कम्योंटी नूँ बड़ा इस गाल ते रोस है जिड़ा जैन्वन रोस है के वह बजाए एक दुझे नेड़े होन दे हो एक दुझे दे वेच दुफान पैदा कार रहे ने एक जगदीश जी ने मेरे नसांजी किती है जदो तुसी नहीं अब जी डिबेट सोन रहा थी तो आड़ीवी सामने नीची फोटर रहे इता मतलब मेरी भी नहीं आपनों सोन रही थी लेकर जगदीश जी कि मैं काफी विचार सुने आ उन्हों ऐसा है कि जो धर्म है ना जी जो मेरी समझा ओते है त्याग का नाम प्यार का नाम पारूपक जो मतलब प्रस्ट लोग आगे आ जाते जो हमें के कारण अपनी चाहते हैं वही नुक्सान करते कमुनिटी का जे जे ठीक है ठीक है ठीक है ते सानूना तो बचंदी लोड भी है ते उना नू इस पासे लिए लोड है कि जड़ें गल्तियां करनी आगे तो खत्म हो जाने इ चार दस हो के वह उन सतनामी ते जेड़ी पंजाबी कमुनिटी है के वह हूर एक तुझे दे निड़े आस जान देखो ड़क्टर साब और जगदीश जी जो सिख हैं जो अमरत शागिते हैं खालसा बन जाते हैं वो सतनामी वन जारे शिकलीगार और भी कई कमुनिटियां है जो गुरू जी को मानने वाले हैं बहुत लूजाएं उन सभी में आपसी तालमेल की कमी के कारणी एक दूसरे से दूर है जैसे अब हम डिवेट कर रहे हैं और भी हमारे साथ जुड़ते रहेंगे जो जैसे हमारे जो लीडर हैं उनके हाथ में बहुत कुछ होता है क्योंके कावम की अगवाई करते हैं तो जो मुखियां संस्थाओं के सत्रामी हैं सिख भाई हैं जहां वन जारे शिकली गर जो भी उनके लीडर साहब आना है चाहिए के कभी कहीं एक जगा आपस में मीटंग हो ते आपसी वचार वटांदर हो आपस में गालबात हो जैसे हमारे जो तौलक हैं तौला का आता है यह सुदर जाएं और एक दूसरे के सहजोगी बनकर गुरू जी का जो उपदेश है जो उन्होंने इतनी कुर्बानिया करके मनुखता को दिया उसका परचार हो सके लोग उसका नंदमान सके बिल्कुल सही गाल है जिख देशी तुसी कोई हो ग गुरू परचार के असर पर हम मानुखता को संदेश देने के लिए जो आज हमारी डिबेट चल रही है दो से लेकर के दस तारीक तक तो हम गुरूं की अच्छी बातों को लेकर मानुखता को लेकर जो संदेश गुरू ने दिया है इस बात को लेकर हम अधिक सिदिक फोकस क और सच बात की जो जानकारी गुरू साहिबानों ने जो दी है इसको जन जन तक पहलाने के जुरत है और हम सभी गुरूं के बानी को ऐसे ही समय समय पर डिबेट में लाएं और सच को बताएं क्योंकि आज बहुत सारे जो दो लोग है सच की जानकारी से अग्यानता से भड़क कर आपस में जो सोहात्र खतम हो रहा है इसको खतम करने के लिए हमारा ये जो चैनल है एक बहुत कड़ी का काम करेगा और आप सब जो साहिबान और जो जो ग्यानी हैं जो विचार अच्छे रखते हैं इनके बातों को जरूर हमारे देखने सुनने वाले अमल करेंगे ऐसी मैं सोचता हूँ अच्छा जिक्दीश ची दसो कि पागतर अधास जी जड़े होई ने बाविर जी ते रफदास जी जी ना बावत तक यानी जी ने रेफरेंस जिता सी जो ना दी बाणी काफी काफी मिकदार देवे गुरू रांसाओ देवे शामल है जो शाबद सतनामी कम्युनिटी से नहीं जोड़ा जाता Sergio गुरू नानक देव जी ने कहा था कियोंकि नीची से नीची जात नीची के साथ संग हम है ऐसा गुरू जी ने कहा था लेकिन ढूरू रवीदास जी buddies चमार जाती में पैदा हुए थे सत्नामी कम्यूनिटी आज भी उत्तर भारत सकत उन्हें वहां सामान ने सेरेणी का दर्जा मिला हुआ हरियाना पंजाब आपका उत्रांचल उधर जो मैंने जो फाइंड आउट किया है वो सेडूल कास्ट में नहीं आते हैं जो 36 गड़ में सतनामी है उन्हों सेडूल कास्ट में रखा गया है क्योंकि इनकी हालत बहुत कमजोर थी और अंग्रोजों ने जब रिचर्च किया सेस्ट ओबीसी बिनाया डॉक्टर अमबिटकर के बाद में तो इनको अलग-अलग स्रेणी में रखा गया तो जो रविदास गुरू जी थे वो जूता सिलने का काम करते थे और वो एक अलोग की ग्यान उन्हें प्राप्त हुआ था और उन्होंने सच्ची मानवता का ऐसे जगत गुरू उनको कहा जाता है क्योंकि गुरू के सिरेणी में गुरू नानक जी गुरू कबीर साब संत्रविदास जी और चत्तिस गड़ में गुरू घासिदास जी ये चार लोगों को जो गुरू का पदवी मिला तो गुरू का पदवी ऐसे लोगों को मिलता है जो जो अंतरियामी और अलोकिक ग्यान से परिपूर्ण होते हैं ऐसे ही अलोकिक परिपूर्ण ग्यान गुरू रविदास को मिला था इसके कारण में गुरू गोविंग गुर जाती वाद था इसको तोड़ने के लिए गुरु कभिर्दास साब और गुरु रविदास जी ने और चत्तिस गड़ की धरती में संत गुरु घासी दाजी इसने भी सतनाम का अंदोलण चलाया एक अंदोलन के रूप में क्योंकि सत्त के रास्ते में चलने वाला ही सतनामी है क सतनामी का कोई जाती ने होता अच्छा ठीक है ग्याने जी तुस्सिया अपने बचार एड़ करो wonders । हाँ जी मैं यही कहना चाहता हूँ कि जो गुरु झी का मार गए उस उसमें जात पात का कोई कोई सथान नहीं है जे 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 उनकी बार्णी में लिखा हुए जाद का गर्ब ना करमूर्ख गावारा इस गर्ब ते चाले हैं बहुत बेकारा जो सिख बन जाता है सातनामी बन जाता है जो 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 सिखी में आ जाता है गुरू जी की शरण में आ जाता है उनकी जात पात कुछ नहीं रह जाती उनकी जात जो बस सिख होती है सिख के गुरू का सि तो वो सबी को एक सामान एक बराबर कोई नीच नहीं कोई उंच नहीं तो इसलिए आज गुरू गोविंसेंजी महराजी का परकाश परवा ते मैं दो बचन इसी पर खाय करना जातू हूं कि गुरू सहीं जी ने इसे जातफात को खत्म करने के लिए जो गुरू नानके देव जी से श्री गुरू तेख भादर जीता का भर भूर कोशेंग की गई बहुत यतन किये गए गुरू गोविंसेंजी ने कमाल कर दिया जब खालसा पंथ की साजना की जो आए उन में से भाई दया राम जी कशत्री थे भाई धर्म सेंग जी जाट थे भाई हिमत सेंग जी जी वर थे और जो भाई मौकम सेंग थे वो वस्रेंगी से में से थे जो दरजी का करते हैं चीनवे बोल दो दो बहुत और भाई साइब सेंगी नाई बरादरी में से थे और उन सबी को एक जैसा मान दिया एक बाते में खंडे बाते पाते का जो पाहूल दी गई उनको एक जैसा रूतबा दिया गया और इतना रूतबा दिया कि गुरुजी ने उनको अपने से भी उपर रखा जब चमकौर की जंग में उनों ने पांच पांच एकठे हो कर गुरुजी को कहते हैं कि आप किला शोड़ जाओ गुरुजी कहते ह मैं ऐसे कैसे कर सकता हूं जहां मेरे प्यारे गुर से खशीद हुए मेरे बेटे शहीद हुए मैं जहां से कैसे भाग सकता हूं तो उनों खालसे के रूप में पांचों के रूप में उनों ने गुरुजी को अदेश दिया कि पंथ के भले की खातर आप जहां से निकल जाओ क्योंके हजारों सीख मिलकर एक गुरु गोबिन से पैदा नहीं कर सकते हैं लेकन गुरु गोबिन से जी हजारों सीखों को दोबारा तियार कर सकते हैं तो गुरु साहिब जी ने जो जात पात है एक लिए के मनुखता के लिए सबसे घातक है इसको खत्म करने के लिए उनोंने जबरदस्त उद्म किये जैसे आपने कहा भाई जैता जी जो बड़े नीच कोल समझी जाती थी उनको रंग रेटा गुरू का बेटा कहा ऐसी अनेका उधारने हैं तो इसलिए गुरू जी के चैड़ी में आज गुरुपुरुब के आवसर पर जितने भी हम सुन रहे हैं जो आप जहां सुनेंगे सभी को और हमारे सभी लीडरों को हमारे सब गुरू नान के नाम लेवा सातनामी हैं वन जा रहे हैं शिगली का रहे हैं और और भी जो मनुखता को प्यार करने वाले सभी को यही संदेशा है कि गुरू जी का के हम ज के हम बारिक तु मेरा गुरहाई ये बेंती है नहीं बलकुल ठीक है जी का लिए के दस्तों जड़े बाबा दीब संग होई ने बाबा दीब संग ओवी ओवी ये अपने इसे ब्रादरी देशो सी कि असलोना दी बारी बारे डाग्डर साहव मैं पडियानी के लिए बीदेख लाँ गे मेरा मालन पना सिहा सिखी ए कि ने विच सब बलादरियान्गान भास नाए राई रिछे कि यादि खूड़ना इस ठीक्राँ एंगर excell्क्राइड education कि वालदा दिनार बारा निन ले आके उन्हानु जदो जाया दे विछ हिस्सा पौंड रही इन्वाइट भी किरता है तो उन्हाने हिस्सा लिया वी तो साथे लिए चान्न बना रहा है तो उन्हों जी याद रखिए तिफे अपने एक दूजे दे निड़े और भी आ सकते हैं हमें यह भी लिखा कि जो सेख की जात पूछता है वो तनकाया है क्योंकि जात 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 जब हम एक दूसरे की पूछेंगे मैं जात हूँ मैं ब्रहमन हूँ मैं कशत्री हूँ मैं चमार हूँ मैं जुलाहा हूँ और उस वकत बीच में दरारें पड़ जाती इसलिए बस एक जोत को पहचान ना जानो जोत ना पूछो जाती गुरू जी का उपदेश ठीक है गार अच्छा जिगदेशी लास्ट वर्ड कोई तुस्की हो गार कहनी होए लास्ट में हमारा एक है संदेश है गुरू जी के हम परव मना रहे हैं तो हमारा ये डिवेट का मकसद यह है कि हम गुरू के सच के मारगों पे सतनाम के मारगों पे जो उनोंने बिस्तार से जानकारी दी है उसकी विचार को जनजन तक लेके जाएं और इस हिस्टिय को इस इतिहास को हमारे आने वारे यूथ जेनरेशन है वह धिन करे और हमारे चेनल के माद्ध हम से हम समय समय पर जितने भी महान पुरसों है जिसमें गोतम बुद्ध साब का है चाहे गुरु गासिदाज जी का है चाहे गुरु रविदाज जी के हैं जिस दोंक से हम अभी ये गुरु गुविं ओविंस प्रुचर आ उसी प्रकार से अभी महान पुरसों की विचारों को ले करके हम आप जैसे साहवांओं को ले करके हम यह इस बात को लेकर के दुनिया को बताएं, दुनिया को जानकारी दें ताकि सच के रास्ते पे, सतनाम के रास्ते पे लोग चल सकें यही हमारा इस B.O.M. TV के माद्धम से संदेश होगा यही हमारा बीनती होगा, यही हमारा नहीं विदिन होगा मानवजात को थैंक यू जी बहुत मेरवानी थैंक यू पार्टी इस्प्रेशन जगदीशी तुसी अपने अपने बचार दे के बहुत शोड़ा जार है इस पासे तेसे तरह सहनु गुरू कल गीतर हो रत्षा बक्षे कैसे एक दूज़े दे निड़े आईए एक दूज़े जड़े गुणा दी सांज करिए ते जब नौ में पाश्चान ने क्या पैका हुको देदना ना पहमानतान दे जड़े असूला हुना नो अपने जीवन दे विच परणाईए ते जिमें पाश्चान ने क्या सब भे सांजी वाल सदाइन कोई ना दे साहबारा जी हो दे उत अमल करिए उनना दे विचारां दे होते ते अपना जीवन सफला करिए ते नाड़े आड़े दोड़े दे विच भी जागरती पैता करिए इने श जिए गहें फॉपारणिसप्रेशन वाहिर रुजी का काल साओः ने के वाहिर घुठिजी के हादजी